नमस्कार, स्वागत, अभिनंदन एक बार फिर से आप सबका करते हैं आपके अपने परिवार Accountingguru में। मैं Vipul Mishra। तो बेटा जी, आज की क्लास में हम लोग क्या डिस्कस करने जा रहे हैं? बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन का चैप्टर नंबर, Business Communication का चैप्टर नंबर थ्री हम लोग क्या करने जा रहे हैं, पढ़ने जा रहे हैं। तो ये जो आपका चैप्टर नंबर थ्री है, जो कि आपकी स्क्रीन पे दिख रहा है, ये बहुत प्यारा और बहुत छोटा सा चैप्टर है, जिसका नाम क्या है आपका, टाइप या फिर forms of the business communication. और फॉर्म्स ऑफ Business Communication में आप दो तरीके का Business Communication देखेंगे। एक देखेंगे आप Verbal और दूसरा देखेंगे आप Non Verbal. देखिए, एक चीज़ जानिए कि जब भी, भी आप कम्युनिकेशन के प्रोसेस को कंप्लीट करना चाहते हैं, तो कम्युनिकेशन के प्रोसेस को कंप्लीट करने के लिए आपको लैंग्वेज का सहारा लेना पड़ेगा ही पड़ेगा। और ये जो लैंग्वेज का जो पॉइंट है, ये आपका कम्युनिकेशन का क्या कहलाता है, Verbal और Non Verbal या forms of the business communication कहलाता है। यानी भाई सीधी सी बात है, एक सेंडर अपने मैसेज को रिसीवर को भेजने के लिए किसी ना किसी लैंग्वेज का यूज़ तो करेगा ही करेगा ना। चाहे आप इंसानों की बात करो, चाहे आप जानवरों की बात करो, चाहे आप किसी भी लिविंग थिंग के कम्युनिकेशन की बात करो, तो वो कोई ना कोई लैंग्वेज यूज़ करते ही करते हैं। आप मेढक को देखे हो कभी? मेढक जब तक बारिश नहीं होती है तब तक आपको मेढक नहीं दिखेंगे, लेकिन जैसे ही बारिश होना स्टार्ट हो जाती है, बारिश के बाद आप स्वयं देखो, गाँव में तो बहुत बढ़िया बढ़िया आवाज़ आने लगती है रात में, शहरों में तो उतनी आवाज़ें नहीं आती क्योंकि हर जगह टाइल्स लगे हैं, मार्बल लगे हैं, आरसीसी लगी है, लेकिन फिर भी आपके घर में छोटे मोटे मेढक आपको ज़रूर दिख जाते होंगे। तो वो भी अपना कम्युनिकेशन कर ही रहे हैं, ठीक है, वो भी अपनी जाति प्रजाति को क्या करते जा रहे हैं, बढ़ाते जा रहे हैं। यानी कम्युनिकेशन से आपका जो ये स्ट्रक्चर है, लिविंग स्ट्रक्चर है, ये पीढ़ी दर पीढ़ी क्या होता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है। यानी अगर कम्युनिकेशन नहीं है तो ये मान के चलिए कि आपकी आने वाली जनरेशन भी नहीं है, ये जान लीजिए। यानी अगर कम्युनिकेशन है तो आने वाली जनरेशन है, और अगर कम्युनिकेशन नहीं है तो कोई जनरेशन नहीं है। अब जैसे जब तक आपके हाथ में इंटरनेट नहीं है, जब तक आपके हाथ में मोबाइल नहीं है, तब तक आपको लगेगा कि आपका घर, आपका मोहल्ला ही इतनी बड़ी दुनिया है। लेकिन जैसे ही आप बाहर जाएंगे, मोहल्ले के बाहर जाएंगे, आपको लगेगा नहीं नहीं यार, शहर भी बहुत बड़ी दुनिया है अपनी। शहर से थोड़ा बाहर जाएंगे तो फिर कहेंगे अरे यार अपना देश भी बहुत बड़ा है। लेकिन अभी आप दूसरे देश में नहीं गए हैं, लेकिन जैसे ही आप दूसरे देश जाने लगेंगे तो आपको लगेगा अरे यार पृथ्वी बहुत बड़ी है। यानी जैसे जैसे आपका रीच बढ़ता जाएगा, वैसे वैसे आपकी नॉलेज भी क्या होती जाएगी, बढ़ती जाएगी। ठीक उसी प्रकार जैसे जैसे आप दूसरे से कम्युनिकेट करते जाएंगे, बातचीत करते जाएंगे, तो आपका जो नॉलेज है, आपका जो थिंकिंग पावर है, थिंकिंग कैपेसिटी है, वो भी ऑटोमेटिक क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। तो इसी को ध्यान में रखते हुए ये आपका चैप्टर डिज़ाइन किया गया है, जिसमें हम Verbal और Non Verbal Communication की क्या करेंगे बेटा, बात करेंगे। ठीक है, देखिए क्या लिखा है इसमें, पढ़िए ज़रा। लिखा है आपका, every communication, every communication uses one or other, uh, channel communication. Here channel refers to the path through the which information pass or a flow from the one person to the another person. यहाँ पे लिखा क्या है, कहता है कि आपको कम्युनिकेशन करना है तो आपको एक चैनल की आवश्यकता है। और चैनल का मतलब क्या होता है, एक तरीके का ब्रिज होता है, एक तरीके का फ्लो होता है, एक तरीके का पाथ। पाथ मतलब क्या होता है, रास्ता ना, एक तरीके का रास्ता है। और ये रास्ता कौन सा है, एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति तक पहुंचने का रास्ता है। फिर उसमें कहता है कि medium refer to the factor that is a use to convey the information. यहाँ पे दूसरा पॉइंट आपको क्या बोला गया है, मीडियम। और मीडियम के बारे में यहाँ पे क्या बोला गया है कि मीडियम क्या होता है कि, अ, एक फैक्टर होता है जो कि यूज़ किया जाता है हम अपनी बात को दूसरे से क्या, दूसरे से करने के लिए। जैसे अगर हम मीडियम की बात करें तो मोस्ट ऑफ द आज के टाइम में हम लोग एआई का यूज़ कर रहे हैं। एआई यानी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी का हम यूज़ करते रहे हैं आजकल। लेकिन उससे पहले जब तक, अ, जब, अ, जब ये इंटरनेट नहीं था, जब आपका मोबाइल नहीं था, जब आपका टेलीफोन नहीं था, आज से मान लीजिए सौ साल पहले, उस समय भी कम्युनिकेशन होता होगा, उस समय भी मीडियम थे हमारे, लेकिन वो आपके लिमिटेड मीडियम थे, लिमिटेड थे। लिमिटेड का मतलब कि आप एक पर्टिकुलर फील्ड में, पर्टिकुलर एरिया में आपकी पहुंच रहती थी। लेकिन आजकल आप स्वयं देखिए, एक छोटी सी गलत वायरल रिपोर्ट पूरे, अ, दंगा कराने के लिए जिम्मेदार है कि नहीं है। अब गलत Facebook पे डाल दीजिए, Social Media पे डाल दीजिए, Instagram पे कुछ भी गलत सलत डाल दीजिए, अभी देखिए उसके क-, कारण बवाल होगा कि नहीं हो सकता है, हो सकता है। यानी अब जो कम्युनिकेशन का जो रीच है through the internet, through the technology, through the medium, वो आपका क्या हो गया है, बढ़ गया है। वो आपका क्या हो गया है, बढ़ गया है। इसी में देखिए क्या लिखा है, कहता है the forms of the communication is organisation may be the formal and may be the informal. यानी जो आपका फॉर्म ऑफ कम्युनिकेशन है, जो आपका क्या है बेटा, फॉर्म ऑफ कम्युनिकेशन, फॉर्म का मतलब यहाँ पे टाइप से है।
जो आपका फॉर्म ऑफ कम्युनिकेशन है या जिसे आप टाइप ऑफ कम्युनिकेशन कहेंगे, वो आपका Verbal और नॉ, माफ़ करिएगा, फॉर्मल और इनफॉर्मल हो सकता है। यानी देखिए, पहला पॉइंट यहाँ से लेकर यहाँ तक ये पॉइंट ये लिखना है, एक दूसरा पॉइंट ये लिखना है और एक तीसरा पॉइंट आपका क्या करना है, यहाँ से लिखना है। ठीक है, अब यहाँ पर आपको दो चीज़ें देखने को मिल रही हैं, एक आपको मिल रही हैं फॉर्मल और दूसरा एक आपको मिल रहा है इनफॉर्मल। देखिए फॉर्मल का मतलब क्या होता है? फॉर्मल का मतलब होता है कि एक प्रिस्क्राइब्ड वे में आप बात करिए। एक प्रिस्क्राइब्ड वे यानी क्या कहता है कि एक स्ट्रक्चरल एक स्ट्रक्चरल पाथ से आपको क्या करनी है, बात करनी है। जैसे जब आप किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में जाते हैं काम करने के लिए या किसी भी ऐसी जगह पे काम करने जा रहे हैं जहाँ पे आपके सीनियर बैठे हैं, ठीक है, तो वहाँ पे जो आपका कम्युनिकेशन टॉक होगा वो फॉर्मल होगा, ना कि क्या होगा, इनफॉर्मल होगा। यानी आप उनसे बड़े प्यार से, अदब से, sir good morning, sir good evening, yes sir, no sir, अगड़म सर, बगड़म सर, सर सर लगाते रहेंगे। यानी कहने का सीधा मतलब है कि आप क्या फॉलो कर रहे हो, एक स्ट्रक्चरल वे फॉलो कर रहे हो। तो जब भी आप एक सिस्टमैटिक तरीके से बात करोगे तो उस तरीके का नाम होता है आपका फॉर्मल कम्युनिकेशन। लेकिन जैसे ही हम इनफॉर्मल की बात करते हैं तो इनफॉर्मल में हमारा जो लैंग्वेज टॉक है या जो हमारा टोन है वो आपका क्या हो जाता है, बदल जाता है। जैसे आप अपने दोस्तों से बात करते हैं तो बीच बीच में आप लोग उसको कुछ ऐसे प्यारे प्यारे शब्द भी यूज़ कर देते हैं जो वो भी बड़े प्यार से हंस के टॉलरेट कर लेता है, है ना। भाई तू ये है, भाई तू वो है, बहन तू ये है, बहन तू वो है, है ना। तो वो जो अनस्ट्रक्चरल वे होता है वो आपका क्या कहलाता है, इनफॉर्मल कम्युनिकेशन कहलाता है। जैसे अगर आप मेरे से बात करोगे तो as a teacher, as a student आप मेरे से एक रिस्पेक्टेड वे में बात करोगे। लेकिन जैसे ही आप अपने इस भाई से बात करते हो, मान लीजिए आपका भाई भी मेरी ही एज का है, तो अगर आप उससे बात कर रहे हो तो थोड़ा सा वहाँ पे जो इनफॉर्मल वाला है वो ऑटोमेटिक आ जाता है। इनफॉर्मल वाला जो एलिमेंट है वो आपका क्या होता है, आ जाता है। जैसे भाई ने कहा पानी लाओ, तो तुम कहोगे जाके ले लो, जाके क्या कर लो, ले लो। तो कहेगा बहन खाना निकाल दो, जाके निकाल लो। तो ये क्या है आपका फॉर्मल कहलाएगा कि ये इनफॉर्मल कहलाएगा? ये इनफॉर्मल कहलाएगा। ठीक है, चलिए, तो इतनी बातें आपको समझ में आ गई। फिर आगे देखिए क्या लिखा है, कहता है every organisation has adopt to communication process.
हर ऑर्गेनाइजेशन के पास दो कम्युनिकेशन प्रोसेस होता है, एक होता है आपका इंटरनल और दूसरा आपका क्या होता है बेटा, एक्सटर्नल। इंटरनल और एक्सटर्नल क्या होता है? इंटरनल देखिए, जब आप अपने बीओडी से बात करेंगे यानी बोर्ड ऑफ डायरेक्टर से बात करेंगे, जब आप अपने एम्प्लॉई से बात करेंगे, जब ओनर से बात होगी, जब मैनेजर से बात होगी, तो ये सारे के सारे आपके इंटरनल कम्युनिकेशन वाले हैं। ये सारे के सारे आपके कौन से वाले हैं? इंटरनल वाले हैं, ठीक है। क्यों? क्योंकि ये आपके ऑर्गेनाइजेशन से क्या होते हैं, डायरेक्टली और इनडायरेक्टली क्या होते हैं, रिलेटेड होते हैं, ठीक है। तो जितने भी आपके आपके एम्प्लॉई हैं, बीओडी हैं, ओनर हैं, मैनेजर हैं, सीईओ हैं, तो ये आपके इंटरनल एम्प्लॉई होते हैं। तो इनके लिए जो आप कम्युनिकेशन सेट करेंगे वो इंटरनल कम्युनिकेशन करेंगे, और इंटरनल फॉर्मल या फिर इनफॉर्मल, सोच के जवाब दीजिएगा, इंटरनल फॉर्मल या फिर इनफॉर्मल। इंटरनल फॉर्मल आप यहाँ पे क्या करेंगे, अडॉप्ट करेंगे। इंटरनल फॉर्मल अडॉप्ट करने का सीधा सीधा मतलब है कि भाई हम अपने मैनेजर से बात कर रहे हैं, हम अपने डायरेक्टर से बात कर रहे हैं, तो हमें सही तरीके से बात करना होगा ना। आपको मैं एक छोटा सा एग्जांपल देता हूँ, और ये मेरी लाइफ का सबसे अजीब डे दिनों में से एक दिन था। मेरा पहला दिन था ऑडिट करने का। मैं एक हरियाणा में क्या कहते हैं, अमृत रस करके एक बासमती चावल है, वहाँ के जनरल मैनेजर से मेरी पहली ही गेट टू गेट मुलाकात थी। मैं पहले दिन का आर्टिकल वाला बंदा गया, तो हम लोगों में क्या होता है कि जैसे जो सीए के आर्टिकल होते हैं ना, वो अपने आप को ही सीए समझने लगते हैं। ऐसा कॉन्फिडेंस रहता है भाई हम लोगों के अंदर। कारण क्या है, भाव इतना मिलता है भाई। एक बीस इक्कीस साल का लड़का, ठीक है, अभी अभी सीए पास करके, सीए इंटर इंटर पास करके आर्टिकल में जाके ट्रेनिंग कर रहा है, और उसके सामने पचास पचास साल के लोग आके सर सर कह रहे हैं, तो थोड़ा भाव बढ़ जाता है कि नहीं बढ़ जाता? ऑटोमेटिक बढ़ जाता है। तो मैं बैठा, मैंने कहा कि जो सर थे उन्होंने चाय ऑफ़र की, मैंने कहा चाय पिया, मैंने चाय लिया, और फिर मैंने उनसे कहा, मैंने कहा सर आप भी चाय लीजिए। उन्होंने कहा नहीं मुझे चाय अच्छी नहीं लगती। तो मेरे मुंह से गलती से निकल गया, सर शुगर है क्या? गलती से निकला, इसको मुझे बाद में पता चला कि मैंने गलत बोला है। तो हंसते हुए उन्होंने टाल दिया। मैं भी आराम से बैठा, मैंने खूब दिन भर काम किया। शाम को सोचा कि जो हमारे सीनियर हैं आके मेरी तारीफ़ करेंगे, क्योंकि दिन भर खूब मेहनत किया था हमने। शाम को आते ही मेरे जो सीनियर थे वो मेरे ऊपर बरस पड़े पूरी तरीके से। मैंने कहा मैंने किया क्या है पहले ये तो बताओ, सुना तो रहे हो लेकिन बता दो सुना क्यों रहे हो। उन्होंने कहा कि यार आपको ये बात करने की क्या ज़रूरत थी कि आपको शुगर है कि नहीं है। मैंने कहा भैया क्या गलत पूछ लिया।
तो आप ये समझो कि वहाँ पे सिर्फ मैंने एक छोटी सी टैग लाइन इस्तेमाल की, क्या सर आपको शुगर है क्या? और वो भी ऐसा नहीं कि मैंने उनसे मज़ा वे मज़े मज़े लेकर पूछा, एक नॉर्मल वे में पूछा। तो अ, जैसे अपने यूपी में तो अक्सर ये चीज़ें होती रहती है, अपने यूपी में होती है, हरियाणा में ये सब चीज़ें नहीं होती, वहाँ पे एकदम पॉइंट टू पॉइंट बात करो। तो फिर वहाँ पे मुझे समझ में आया कि मैं क्या ब्रेक कर रहा हूँ, और मैं ब्रेक क्या कर रहा था, फॉर्मल या इनफॉर्मल? मैं ब्रेक कर रहा था, फॉर्मल ब्रेक कर रहा था। तो आप जब भी अपने सीनियर से बात करेंगे, खासकर ऑफिस वालों से, तो आपके मन में भले कुछ भी चल रहा हो, लेकिन जुबां पे वही निकलना चाहिए जो सामने वाले को क्या हो, पसंद हो। तो वो आपका कहलाता है फॉर्मल, एक प्रिस्क्राइब्ड वे। और इनफॉर्मल हम अपने दोस्तों के साथ इस्तेमाल करते हैं, अपने घर वालों के साथ इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। इतनी बातें समझ में आ गई आप लोगों को। तो यहाँ पे देखिए कुछ और चीज़ें यहाँ पे दी गई हैं, फटाफट पढ़ लेते हैं। कहता है इनफॉर्मल कम्युनिकेशन रिफर्स टू, इसको बेटा आप ज़रूर लिखेंगे, ये हेडिंग डाल के, ये आपका क्या करेंगे, ये स्टार डाल के यहाँ पे लिखेंगे। और फिर उसके बाद जब आप इनफॉर्मल को, इंटरनल कम्युनिकेशन को एक्सप्लेन करेंगे तो क्या लिखेंगे, देखिए कहता है internal communication refers to the refers to the that information order suggestion causes which is the communicated and receive within a particular organization। ठीक है, तो इंटरनल कम्युनिकेशन आपके इंटरनल ऑर्गेनाइजेशन से ही क्या रहेगा, रिलेटेड रहेगा। और एक्सटर्नल कम्युनिकेशन बेटा किससे रहेगा, जो आपके बाहर वाले हैं। बाहर वाले जैसे कौन आपके हो गए, बैंक्स हो गए, गवर्नमेंट हो गए, ऑफिसर्स हो गए, इंश्योरेंस एजेंसीज हो गई, कस्टमर्स हो गए, एक्सपोर्टर हो गए। तो इनसे जब आप बात करोगे तो ये आपके इंटरनल कम्युनिकेशन, कम्युनिकेशन कहलाएंगे या एक्सटर्नल कम्युनिकेशन कहलाएंगे। ये आपका क्या कहलाएगा बाबू, एक्सटर्नल कहलाएगा। ठीक है, बातें समझ में आ गई। यानी अगर आप अपने ऑर्गेनाइजेशन वालों से बात करते हो तो वो आपका इंटरनल कम्युनिकेशन, अगर आप अपने बाहर वालों से बात करते हो तो वो आपका क्या हो जाएगा, एक्सटर्नल कम्युनिकेशन कहलाएगा। बातें इतनी समझ में आ गई। अब यहाँ पर एक चीज़ और देख लीजिए, कहता क्या है ज़रा पढ़िए। कहता है success of the business organization depend on the effective communication system, it is a help to the organization achieve to its goal and the objective. भाई सीधी सी बात है, बहुत सही लाइन इसमें लिखी है। कहता क्या है कि success of business organization is a depend on the effective communication. यानी अगर आप बेहतर तरीके से बात करेंगे, बेहतरीन तरीके से बात करेंगे, जैसे आजकल जो कस्टमर एग्जीक्यूटिव होते हैं, देखो कितने प्यार से बात करते हैं, ऐसे प्यार से बात करते हैं जैसे लगता है कि बात करते करते ही प्यार हो जाएगा, इतनी प्यार से बात करते हैं। बताइए विपुल जी हम आपके लिए क्या कर सकते हैं, इतना सुनते विपुल जी भावुक हो जाते हैं, भुला जाते हैं कि क्या पूछना है।
ठीक है, तो क्यों? क्योंकि वो चीज़ें उनको ट्रेनिंग में क्या की गई है, सिखाई गई हैं। अब ये देखो ना, आप कस्टमर केयर से बात करो, मेल का तो नहीं बता पाऊँगा, लेकिन फीमेल देखो कितने प्यार से बात करती हैं। बताइए विपुल जी और कुछ कर सकते हैं आपके लिए? हाँ हाँ, एक काम करो, ज़मीन जो तुम्हारे नाम है मेरे नाम करो। <laughs> ठीक है, तो आ, सीधी बात है, इफेक्टिव कम्युनिकेशन अगर है तो ऑर्गेनाइजेशन भी आपका क्या करेगा आगे चल के बहुत आ, आप उसके लिए ऑर्गेनाइजेशन के लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। इसमें देखिए आगे फिर एक पॉइंट कहता है, इसको नोट दे के लिख लीजिएगा, सक्सेस ऑफ बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन। ठीक है, इसमें फिर एक चीज़ और लिखा है, कहता है कि communication is a classify in the following category based on the flow and organisational organisation relation. यानी जब हम कम्युनिकेशन के फ्लो की बात करेंगे तो आपके सामने तीन स्ट्रक्चर दिख रहा होगा, आप लोगों को दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है? तीन स्ट्रक्चर आपको दिख रहा होगा। देखिए पहला क्या है आपका, पढ़िए मेरे साथ। पहला है आपका on the base of the expression, दूसरा है on the base of the flow, तीसरा है on the base of the organisational relation. ठीक है, जब आप एक्सप्रेशन की बात करेंगे, जब आप किसकी बात करेंगे, एक्सप्रेशन की बात करेंगे, तो यहाँ पे पहला आ गया आपका क्या, Verbal, दूसरा क्या हो गया आपका Non Verbal. फिर उसके बाद अगर आप रिलेशन की बात करेंगे तो रिलेशन हो गया आपका क्या, फॉर्मल, दूसरा क्या हो गया आपका इनफॉर्मल। ठीक है, इतनी बातें समझ में आ गई। यानी जब आप एक्सप्रेशन की बात करेंगे तो यहाँ आपके कितने मिलेंगे, दो। जब आप रिलेशन की बात करेंगे तो यहाँ मिलेंगे कितने, दो। लेकिन जैसे ही आप फ्लो की बात करेंगे तो बेटा यहाँ कितने मिलेंगे आपके, तीन। पहला है आपका क्या, वर्टिकल, दूसरा क्या है डायगोनल, तीसरा क्या है आपका हॉरिजॉन्टल। ठीक है, तीसरा क्या है आपका हॉरिजॉन्टल। ठीक है, तो जब आप टाइप ऑफ Business Communication, जैसे मान लीजिए एग्जाम में ये सवाल आ गया explain the type of business communication, तो बाबू ये डायग्राम जब आप बना के एक्सप्लेन करेंगे ना तो दुनिया का कोई भी टीचर आपका एक भी नंबर काट नहीं पाएगा। ठीक है, तो ये डायग्राम आप बना भी लेंगे, जैसे मान लीजिए पाँच नंबर का सवाल है, ये डायग्राम अगर आप बना भी दिए ना तो भी आपको तीन नंबर तो मिल ही जाएगा। ठीक है, और बिना डायग्राम के अगर आप लिखोगे, पूरा लिख भी दिए हो तो भी पूरा का पूरा नहीं मिलेगा। कारण क्या होता है कि जो प्रेजेंटेशन होती है ना वो बहुत इंपॉर्टेंट होती है, और प्रेजेंटेशन को अगर आप ग्रामेटिक तरीके से प्रेजेंट कर रहे हैं, डायग्रामेटिक तरीके से, डायग्रामेटिक तरीका यानी डायग्राम के थ्रू अगर आप उसको प्रेजेंट कर रहे हैं तो वो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव कम्युनिकेशन होता है। क्योंकि अभी अभी आपने लिखा पढ़ा ना कि effective communication is a success key of the organisation, is the success key of the organisation. तो आप जो अपनी कॉपी में लिख रहे हो वो भी तो एक तरीके से कम्युनिकेशन वे ही तो है।
वो भी एक तरीके से क्या है आपका कम्युनिकेशन वे है। और सर कौन सा कम्युनिकेशन वे है, अभी उसको बताते हैं। जब आप एक्सप्रेशन की बात करते हैं तो मैंने आपसे कहा कि Verbal और Non Verbal, और Verbal में बेटा आपका दो आता है, मेरे साथ पढ़िए। पहला क्या आता है आपका, देखिए क्या लिखा है, ओरल और रिटन। ये देखिए, यानी जो आप अपनी कॉपी में कम्युनिकेशन कर रहे हैं वो कौन सा कम्युनिकेशन कर रहे हैं, Verbal Communication कर रहे हैं। रिटन तो है ही है, हम भी कह रहे हैं रिटन है, लेकिन Verbal भी तो वो आपका रिटन किसका भाग है आपका, Verbal का ही तो भाग है। और चाहे आप और जैसे जब प्रैक्टिकल होता है, आप लोगों में 25 नंबर का प्रैक्टिकल भी होगा और 75 नंबर का आपका क्या होगा, थ्योरी टेस्ट, थ्योरी एग्ज़ाम होगा ना। तो आप ये जानो 25 नंबर का ओरल और 75 नंबर का रिटन, तो ये किसका भाग है आपका, Verbal Communication का ही तो है। तो अगर आप Verbal Communication इफेक्टिव करके लेके चले गए, पता चला आप लिखने में बहुत अच्छे हैं लेकिन आप बोलने में एकदम गड़बड़ हैं, 75 का आप 74 पा गए, लेकिन क्या 25 में से आप बाकी पा जाएंगे क्या? नहीं पा जाएंगे। यानी आपको दोनों आना चाहिए, ओरल भी आपको आना चाहिए और साथ ही साथ आपको क्या आना चाहिए, रिटन भी आना चाहिए। बातें समझ में आ गई? तो अगर किसी ने पूछा Verbal Communication में कितने पॉइंट हैं, तो आप सीधा आंसर दे दीजिएगा, एक है आपका ओरल कम्युनिकेशन, दूसरा क्या है आपका रिटन कम्युनिकेशन। पढ़ लीजिए एक बार। कहता है through the language it act as a medium to convey the idea through our feeling of a person to the receive और अ लिसनर। ठीक है। अच्छा एक बात बताओ, आ, जैसे मान लीजिए यहाँ पे एक शब्द लिखा है शेयर योर फीलिंग, तो शेयर योर फीलिंग में किसको यूज़ करेंगे आप, ओरल को या रिटन को? फीलिंग में आप ओरल को शेयर करेंगे या रिटन को? मतलब अपने फीलिंग को एक्सप्रेस करने के लिए आप ओरल का सहारा लेंगे या रिटन का? ओरल का। पक्का? पक्का? मैं आपको बताऊं सबसे ज़्यादा किसका सहारा लीजिएगा शेयर योर फीलिंग के लिए? फीलिंग के लिए रिटन का सहारा लीजिएगा। कारण कारण क्या है, जब हम अपनी फीलिंग शेयर करने लगते हैं तो हमारे दिमाग में रहता बहुत कुछ है लेकिन हम बोल नहीं पाते। और मान लो सामने वाला सुनने को तैयार है नहीं तो तब तो तुम्हारी फीलिंग की कोनो इज्जत ही नहीं है। हाँ, तो ऐसे को सुनाओ ही ना, नहीं सुनाने का मन करे, सुनाने को मन करे, मान लो, मान लो मन करे सुनाने को, सुनाने को। अच्छा एक बात बताओ, व्हाट्सएप चैट ज़्यादा करते हो या कॉलिंग पे ज़्यादा बात करते हो? बताओ, चैट या कॉलिंग?
ज़्यादा क्या, चैट या कॉलिंग? पक्का पक्का? बड़ी अच्छी बात है, आप लोग बड़े अच्छे बच्चे हैं आप लोग भाई, ठीक है। वो तो किसी दिन गलती से आप लोगों का फ़ोन अगर हमने चेक किया तो पता चलेगा। चलिए खैर, ऐसी ऐसा दिन नहीं आएगा, ठीक है, ऐसा दिन नहीं आएगा। चलिए आइए, चलो तो फ़िलहाल शेयर, अगर फीलिंग को शेयर करना है तो जहाँ तक मेरा मानना है कि आप जाइए रिटर्न के साथ जाइए, और रिटर्न में आ, आपके पास टाइम रहेगा सोचने का, समझने का और अपने आ, जो भी आपकी फीलिंग है उसको एक्सप्रेस करने का। लेकिन एक चीज़ का ड्रॉबैक है, सुनिए बेटा, एक चीज़ का ड्रॉबैक है, आपने जिस फीलिंग में उस चीज़ों को एक्सप्रेस किया है, सामने वाले मान लीजिए उस फीलिंग को ना अंडरस्टैंड कर पाया तो फिर आपके लिए दिक्कत हो जाएगी, ठीक है। तो आप फिर वहाँ पे ओरल पे जाइएगा, ठीक है। चलिए फ़िलहाल तो Verbal और Verbal की बात करेंगे तो Verbal में आपके कितने आ गए बेटा? पहला जल्दी से बताइए, पहला क्या है आपका ओरल और दूसरा क्या है आपका रिटर्न। बातें समझ में आ गई आप लोगों को? तो चलिए फिर आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं अपने Non Verbal की। तो Non Verbal में बेटा जी आपका जो लैंग्वेज यूज़ करते हैं हम, उसको हम बोलते हैं बॉडी मूवमेंट। उसको हम लोग क्या करते हैं, बॉडी मूवमेंट, या फिर इसका एक नाम होता है बॉडी लैंग्वेज। बॉडी मूवमेंट या फिर आपका क्या, बॉडी लैंग्वेज। इसमें और भी चीज़ें हैं, फेशियल एक्सप्रेशन है, जेस्चर है, साइन है, ठीक है। अच्छा, फेशियल एक्सप्रेशन क्या होता है? फेशियल एक्सप्रेशन, आपने एमोजी का नाम सुना है? एमोजी ऐसे ऐसे रहता है, ऐसे बना रहता है, आप कहते हो आई एम हैप्पी, इसके बाद ऐसे ऐसे रहता है, ऐसे बन जाता है, ठीक है। और मान लो ऐसे करके हम इसको लाल वाल कर दें, एंग्री हो जाए, ऐसे करके रहे, तो ये आपका फेशियल एक्सप्रेशन है, ठीक है। आप लोग भी ये चेहरा बनाते हो, ऐसा नहीं कि नहीं बनाते हो, बनाते हो, मुंह लटका के बैठ जाते हो, है ना, बात नहीं करते हो, ठीक है। चलिए, अच्छा, फेशियल एक्सप्रेशन समझ में आ गया। अगला पॉइंट है आपका जेस्चर। ये क्या होता है बेटा? नहीं, जेस्चर का मतलब होता है यहाँ पे आपके ड्रेस कोड से है। जेस्चर का मतलब यहाँ पे आपके किससे है? ड्रेस कोड से है। जैसे अभी एक महीने पहले की बात है, जनरली मैं स्लीपर प्रेफर करता हूँ, ठीक है। तो ऐसे ही एक शादी शादी थी कि पता नहीं बर्थडे था, तो मम्मी ने कहा कि जाओ जाओ चले जाओ चले जाओ। तो ऐसे जनरली मैं पार्टियों में नहीं जाता, तो मैंने कहा ठीक है चले जाते हैं, जाके देना है गिफ्ट विफ्ट। स्लीपर पहन के जाने लगे। मम्मी कह रही है शर्म वरम है?
हम कहे हैं कपड़ा वपड़ा पहने हैं तो फिर शर्म कौन कौन सी बात है। हम कहे कपड़ा पहने हैं, बाल झाड़े हैं, माना बाल बड़े हैं लेकिन ठीक है, सही लग रहे हैं। मम्मी कह रही है अरे तुम्हारे भगवान जूता वूता नहीं दिए हैं। <laughs> हम कहे यार, तो ये भी आप समझो कि ड्रेस कोड भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है आपके सिचुएशन के आधार पे, ठीक है। पिक्चरों उच्चरों में तो जब किसी की डेथ हो जाती है तो ससुरे सफ़ेद कपड़ा पहन के घूमते हैं, और दूसरी और दूसरी बड़ी बात बाकायदे मेकअप वेकअप करके। और हमको एक चीज़ नहीं समझ में आती, हम लोगों में क्या होता है कि किसी की डेथ वेथ होती है तो बाल वाल बनते हैं, इन लोगों में कोनो हिसाब ही नहीं है। और सदियों उदियों हो जाती है साथ के साथ फेरे, पता नहीं उसके बाद साथ सही में शादी होती कि राम जाने। तो ये भी एक तरीके से क्या है, जेस्चर ही तो है भाई। आप शादियों में जा रहे हो तो उसका ड्रेस कोड अलग है, आप कहीं इधर उधर जा रहे हो तो उसका ड्रेस कोड अलग है, घर में बैठे हो उसका ड्रेस कोड अलग है, ठीक है। फिर अगला पॉइंट है आपका साइन। सर ये क्या होता है? देखिए साइन का मतलब क्या होता है, जैसे एक तो पिक्चर आई थी, छोड़ो पिक्चर उच्चर छोड़ो, आप लोग जब कभी रोड पे जाते हो तो जब बस वस चलती है तो आपने एरो एरो देखा होगा। जैसे मान लीजिए एक ऐसे खोपड़ी है और ऐसे दो ठे हड्डी बनी पड़ी है, तो इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है डेंजर। इसका मतलब क्या है? डेंजर, ठीक है। आप रास्ते में जब जाते हो तो आपने देखा होगा एक ऐसे बन के एक ऐसे रास्ता बना है, इसका मतलब भैया तिराहा है ये, ये आपका क्या है? तिराहा है। फिर दो ठे ऐसे ऐसे छोटे छोटे ऐसे बच्चे बने हैं, इसका मतलब आगे क्या है आपका? स्कूल है। तो ये आपका क्या है? साइन ही तो है। अब रेड लाइट पे जाते हो, जब अपने यहाँ तो खैर ट्रैफिक नई लाइट नहीं है, लेकिन जब आप बड़े शहरों में जाते हो तो वहाँ पे ट्रैफिक लाइट रहता है कि नहीं रहता? रेड जलता है मतलब रुक जा भैया रुक जाओ, ग्रीन चलता है मतलब निकल लो जल्दी से, है ना। येलो चलता है इसका मतलब धीरे धीरे चलो, स्टार्ट स्टार्ट करो, ठीक है। तो ये आपका क्या कहलाता है? Non Verbal Communication का साइन लैंग्वेज कहलाता है। और यहाँ तक कि जो आपके डम एंड डिफ लोग होते हैं, मतलब जो गूंगे और बहरे लोग होते हैं, वो भी आपका साइन लैंग्वेज का इस्तेमाल करते हैं। ऐसे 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 पता नहीं क्या ऐसे ऐसे करते रहते हैं भैया लोग। तो वो आपका क्या यूज़ करते हैं? आपका साइन लैंग्वेज का इस्तेमाल करते हैं। बातें इतनी समझ में आ गई। तो ये हो गया आपका Non Verbal Communication, जिसमें आपने देखा बॉडी मूवमेंट है, फेशियल एक्सप्रेशन है, जेस्चर है, साइन है। बातें इतनी समझ में आ गई। चलिए फिर तो आज के लिए फ़िलहाल इतना ही। अब हम लोग इतना ही थोड़ा सा और पढ़ लेते हैं, लेट हो रहा है, टाइम क्या हुआ, चलो अच्छा ठीक है। तो आ, इसके आगे कल मॉर्निंग में पढ़ते हैं सुबह, ठीक है। कल सुबह आपका, आज तो रिकॉर्डेड है, कल आपका लाइव चलाएंगे हम लोग।
आठ पंद्रह, ठीक है। तो ख्याल रखिए आप सभी अपना। क्लास कैसी लगी इसके बारे में ज़रूर आप हमें इन्फॉर्मेशन देते रहिए अपना कमेंट के माध्यम से, और जो आपका प्यार है, जो आपका सपोर्ट है, उसको ज़रूर अपने Accountingguru इस परिवार पे देते रहिए। चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करिए। कोई भी समस्या अगर रहे तो आप हमें कमेंट करके अपनी प्रॉब्लम को क्या कर सकते हैं, पूछ सकते हैं। ख्याल रखिए आप सभी अपना। मुझे इजाज़त दीजिए। जय भोलेनाथ।